सबसे पहले सारे बाण भाइयों राम राम। आज का हमारा जो विषय है, वो हमारी जो माताएँ हैं, बहनें हैं, इनके लिए रहेगा। अक्सर चालीस के बाद जो महिलाओं में एक बड़ा दुखदाई रोग हो जाता है, गर्भाशय के अंदर कोई भी अपवाद पैदा हो जाता है, गांठ हो जाती है, रिसोलिया कह देते हैं या गांठ कह देते हैं, उसके कारण जो उनके पीरियड हैं, बड़े ही जटिल समस्या हो जाती है, उनको अधिक पीरियड आते हैं और उनके अंदर अमीनिया की कमी हो जाती है, यानी कि खून की कमी हो जाती है। और उस गांठ का जो हमारी मेडिकल साइंस में है, एक ही इलाज है सर्जरी। लेकिन आयुर्वेद में इतने नुस्खे हैं, हज़ारों नुस्खे हैं जिनको आप अपनाएंगे तो इस रोग से शुरुआती तौर पर बिल्कुल आराम से ठीक भी हो सकते हैं। क्योंकि इसमें क्या होता है कि जो डेट है वो लंबे टाइम चलती है और इसके कारण जो है शरीर से खून रिश्ता रहता है, जिसके कारण उनमें अमीनिया की कमी हो जाती है और महिलाएं संकोचवश किसी को बता नहीं पाती। तो उसी विषय पर हम बात करते हैं, जल पीपली। जल पीपली मैं आपको साइड में दिखा रहा हूँ, ये देख सकते हैं। ये आपको तालाब, नदी, नाले के किनारे मिल जाएगी। इसको आप साफ सुथरी जगह से लें, यह ना लें कहीं गंदे नाले के पास है या कहीं दूषित पानी बह रहा है वहाँ से ना लें, साफ सुथरा जहाँ पानी है वहाँ से लें। जल पीपली हमेशा तर इलाके में मिलती है, यानी कि नमी वाले इलाके में मिलती है। इसकी मात्रा रहेगी दस ग्राम। पाँच से सात काली मिर्चें ले लें। उस दस ग्राम पीपली को आप पाँच से सात काली मिर्चों के साथ अच्छी तरह कूटकर चटनी बना लें और एक सौ ग्राम गाय की दही हो उसमें मिक्स करके खाली पेट आप इसको पिएंगे। जो आपको पीड़ा है, ये दुखदाई पीड़ा है, इससे पहले दिन में ही राहत मिलनी शुरू हो जाएगी। इसका लगातार आप तीन दिन प्रयोग करें। हर मंथ में जब भी आपको पीरियड हो और इस तरह की दिक्कत हो तो कम से कम तीन महीने या चार महीने जल पीपली के इस मिश्रण का आप प्रयोग करें। तीन से चार महीने ऐसे ही आप प्रयोग करेंगे तो आपके जो यूट्रस में यानी गर्भाशय में अपवाद पैदा हो गया है और जिसके कारण आपको ये समस्या आती है, वो पूर्ण रूप से ठीक हो जाएगी और आपकी जो पीरियड है वो बिल्कुल सही टाइम पे आएंगे और अच्छी तरह आप स्वस्थ हो जाएंगी। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।